दोस्तों RRB JEE 2024 की तैयारी कौन नहीं कर रहा है। आज सभी डिप्लोमा स्टूडेंट्स जो पास हो चुके हैं या जिनका रिजल्ट अगस्त तक आने वाला है, वो सभी लोग RRB JEE के लिए इस साल बहुत डेडिकेटेड हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं। और हर एक स्टूडेंट के मन में एक क्वेश्चन जो है वो ज़रूर देखा जा सकता है कि इस बार 2024 में हमें कितने मार्क्स को टारगेट करना चाहिए CBT 1 के लिए, ताकि हमारा सिलेक्शन CBT 2 के लिए हो जाए। क्योंकि एक सबसे बड़ा जो एक बाधा है वो CBT 1 है, क्योंकि CBT 1 लास्ट ईयर 2019 में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका क्लियर नहीं हो पाया। इस बार ऐसी गलती नहीं करना है और इस बार हमें क्या करना है, कितनी मेहनत करना है, उन सबको लेकर मैंने ये वीडियो जो है वो आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मैंने एक रफ डेटा जो है वो कैलकुलेट किया है और उस रफ डेटा के अकॉर्डिंग आपको कम से कम इतने मार्क्स जो हैं वो CBT 1 में स्कोर करने चाहिए। फिलहाल अगर मैं बात करूं 2019 की, तो 2019 में हम कंपैरिजन करेंगे। मैं अहमदाबाद की बात करता हूं, ये अहमदाबाद जोन की नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। अहमदाबाद में last year, last year means 2019, 2019 में जो वैकेंसीज थी, 2018 का नोटिफिकेशन था ये, तो वैकेंसीज थी आपकी 399 अहमदाबाद में। और अहमदाबाद में अलग-अलग कैटेगरीज के लिए, अलग-अलग पोस्ट के लिए जो कट ऑफ रही थी वो ये रही थी, जिसमें सबसे हाईएस्ट कट ऑफ जो है वो यहां पर 75 देखी जा सकती है CBT 1 की। कुछ कैटेगरीज में कट ऑफ 70 भी गई है। यहां पर अगर मैं 70 बात करूं, कुछ कैटेगरीज में 70, कहीं पर 69, 67, कुछ कैटेगरीज में 61, 66 भी कट ऑफ आपकी जनरल की रही है। ज्यादातर कैटेगरीज में जो कट ऑफ है वो आपकी 75, 70, 69 के आसपास ही, यानी कि 70-75 मार्क्स के आसपास कट ऑफ जो है वो रही है। कुछ कैटेगरीज में कट ऑफ आपकी 45 भी गई है, 53 अगर आप देखोगे जनरल की कट ऑफ है यहाँ पर, एससी, एसटी, ओबीसी और इस प्रकार से सभी की कट ऑफ, सभी रिजर्वेशंस के लिए कट ऑफ ये अहमदाबाद की रही 2019 में। अगर मैं यहां पर इलाहाबाद जोन की बात करूं तो इलाहाबाद जोन में जो वैकेंसीज थी लास्ट ईयर, लास्ट ईयर में 2018 का जो नोटिफिकेशन था, उस वैकेंसीज के हिसाब से 1446 वैकेंसीज थी अगर आप देखोगे तो 1446। और इलाहाबाद जोन सबसे ज्यादा डेंजर जोन था, क्योंकि अगर आप वहां की कट ऑफ देखेंगे तो 2019 में आरआरबी इलाहाबाद में कुछ कैटेगरीज की कट ऑफ आप देखिए 85 भी गई है यूआर के लिए, जनरल के लिए, और कुछ कैटेगरीज की कट ऑफ आपकी 74, इसके बाद अगर आप देखोगे तो ये 85, 73, कुछ कैटेगरीज की कट ऑफ ये भी रही है। आगे देखिएगा अगर आप तो आपको कट ऑफ 84 भी देखने को मिलेगी कहीं कहीं पर, 84, 78 आप ये कट ऑफ देख सकते हो। तो huge number of cut off है इलाहाबाद जोन की 1446 नंबर ऑफ वैकेंसीज पर भी। तो इस बार अगर आप अहमदाबाद जोन की वैकेंसीज देखोगे तो आपको बराबर दिखेगी। अहमदाबाद जोन में इस बार 2024 में, अहमदाबाद में 2024 में इस बार वैकेंसीज 382 हैं, बराबर वैकेंसीज हैं। लेकिन आपकी इलाहाबाद जोन की अगर आप वैकेंसीज देखेंगे, इलाहाबाद जोन में वैकेंसीज की संख्या सिर्फ 404 है, 404 वैकेंसीज हैं इलाहाबाद में।
तो यहाँ पर आप इस वैकेंसीज को अगर आप मद्देनजर रखते हो, एज वेल एज मैं सिर्फ वैकेंसीज को मद्देनजर रखने की बात नहीं कर रहा हूँ, ये टोटली डिपेंड करता है नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जो अपीयर हो रहे हैं और दूसरा नंबर, दूसरा जो सॉरी पेपर है वो किस तरीके का आता है, ये इस पर भी डिपेंड करता है। 2019 में पेपर का लेवल जो है वो हो सकता है वहाँ पर स्लाइटली लोअर साइड गया हो और 2024 में हो सकता है पेपर का लेवल थोड़ा सा हायर साइड रहे, इसके आधार पर भी कट ऑफ डिसाइड होगी। बट फिर भी मैं आपको एक रफ आइडिया दे देता हूँ कि आपको कितना स्कोर टारगेट करना चाहिए RRB JEE 2024 के लिए सीबीटी 1 के लिए। मैं यहाँ पर अगर आप कोई आ, मतलब जो मेरे हिसाब से जो डेटा जाना चाहिए वो जनरल के लिए आउट ऑफ 100 कितना स्कोर करना चाहिए, मैं ये सभी जोन की बात कर रहा हूँ और उन जोन्स की स्पेसिफिकली बात कर रहा हूँ जहाँ पर एवरेज नंबर ऑफ सीट्स 400 से अबव हैं, 400 के आसपास या 400 से ऊपर है। क्योंकि वहाँ पर मैं आपको एक और वीडियो अभी एक और वीडियो में आपको ये पता चल जाएगा कि कितना जो है वो कंपटीशन है पर सीट पर। तो पर सीट के कंपटीशन के हिसाब से यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जनरल की जो जो स्कोर करना चाहिए आपको। अच्छा, एक और बात मैं आपको बता देता हूँ, लास्ट 2019 में 2019 में जो फॉर्म भरे गए थे वो 32 लाख के आसपास फॉर्म भरे गए थे, 32 लाख प्लस फॉर्म भरे गए थे, जिसमें से लगभग 24 लाख के आसपास 24 लाख ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो सीबीटी 1 में अपीयर हुए थे। तेरह हजार सॉरी बारह हजार आठ सौ चौवालीस वैकेंसीज थी लगभग और 24 लाख स्टूडेंट अपीयर हुए थे 2019 में। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ 2024 में तो नंबर ऑफ फॉर्म अभी तक तो क्लियर नहीं हो पाए हैं, लेकिन 2024 में जनरल के लिए आपको कम से कम ये मान के चलिए आप जिस भी जोन से फॉर्म भर रहे हैं एटलीस्ट आपको 70 टू 75 आपको स्कोर करना ही होगा। ये मैं आपको बता दूँ, आप स्कोर करेंगे लगभग इतना और उसके बाद नॉर्मलाइजेशन में हो सकता है आपके मार्क्स बढ़ जाएँ। आप एटलीस्ट 70 टू 75 जनरल के लिए आपको इतने मार्क्स जो है स्कोर करने ही पड़ेंगे। उसके बाद नॉर्मलाइजेशन में आपकी अच्छी किस्मत हुई तो हो सकता है नंबर बढ़ भी जाएँ और हो सकता है नंबर घट भी जाएँ, है ना। तो ये मैं बात करूँ यहाँ पर 70 से 75 मार्क्स आपको लेकर चलने चाहिए और आ, कुछ जोन्स के लिए इससे भी कम हो सकता है, 5 नंबर कम हो सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं ओबीसी की बात करूँ तो सिमिलरली ओबीसी के लिए 70 से 72 यहाँ पर मैं बात करूँगा, 70 टू 75 आउट ऑफ 100 स्कोर करना चाहिए। ईडब्ल्यूएस के लिए अगर मैं बात करूँगा तो आपको कम से कम नहीं तो 69 टू 69 टू 71 के आसपास स्कोर करना चाहिए। इसी प्रकार से एससी एसटी के लिए आपको यहाँ पर 65 के आसपास स्कोर, स्कोर करना चाहिए और एसटी के लिए 62 के आसपास स्कोर करना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी। तो ये आप यहाँ पर अगर आप इतने स्कोर कर लेते हैं, आप नॉर्मलाइजेशन में आपके नंबर अगर थोड़े बहुत बढ़ जाते हैं तो आपका इस बार कंप्लीटली सिलेक्शन हो जाएगा सीबीटी 2 के लिए पूरे तरीके से। लेकिन ये मान के चलिए कि अगर आप इस बार 70-75 मार्क्स के लिए तैयारी नहीं करोगे, एटलीस्ट इतने नंबर स्कोर नहीं करोगे, अगर आप साठ के आसपास अपने मार्क्स स्कोर करके सोच के चल रहे थे कि साठ के आसपास बहुत होंगे, तो इस बार कंपटीशन भी बहुत ज्यादा है, क्योंकि वैकेंसीज आधी हो गई हैं लगभग लगभग देखा जाए तो। हालांकि आधी नहीं बोलेंगे, सात हजार कुछ वैकेंसीज हैं, बारह हजार कुछ वैकेंसीज कंपैरिजन में पांच हजार वैकेंसीज कम है, आधी नहीं बोलेंगे, बट फिर भी पांच हजार वैकेंसीज का कम होना, बहुत कम वैकेंसीज होती हैं ये। तो इस बार आपको जो है कंपटीशन भी ज्यादा फेस करने को मिलेगा, तो सत्तर से पचहत्तर मार्क्स आपको स्कोर करना ही चाहिए इस बार। मेरे हिसाब से ये RRB JEE 2024 के लिए SAFE SCORE रहेगा, स्कोर टारगेट करना रहेगा, है ना। इसके बाद नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ जाते हैं तो ये और अच्छा रहेगा आपके लिए। उम्मीद करते हैं कि आपको ये छोटी सी मेरी तरफ से जो है एडवाइस जो है आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। आप और ज्यादा पढ़िए और ज्यादा मेहनत करिए और टेस्ट सीरीज में टेस्ट सीरीज देकर अपने मार्क्स को इंप्रूव करने का प्रयास कीजिए, ज्यादा से ज्यादा मैथ्स रीजनिंग की प्रैक्टिस कीजिए, ज्यादा से ज्यादा जनरल अवेयरनेस और जनरल साइंस पर ध्यान दीजिए। प्रीवियस ईयर जो डेटा है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाकर देखिए किस प्रकार के क्वेश्चंस जनरल अवेयरनेस में पूछे गए हैं। इन सभी को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो इस बार आप इतना स्कोर कर पाएंगे 2024 में। अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं RRB JEE CBT 1 और सीबीटी 2 की तैयारी के लिए। क्लासेस एक अगस्त से शुरू हो चुकी हैं। सिर्फ सात सौ निन्यानवे रुपए में आपको सब्सक्रिप्शन ऑफर किया जा रहा है। सात सौ निन्यानवे रुपए में आपको दोनों मिलेगा, CBT 1 and CBT 2 both मिलेगा। उसके बाद अगर मैं सिर्फ सीबीटी 1 की बात करूं तो चार सौ निन्यानवे रुपए में आप सिर्फ सीबीटी 1 का कोर्स परचेज कर सकते हैं kgs की वेबसाइट से या kgs ऐप डाउनलोड करके। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक इस वीडियो को सारे लोग सब्सक्राइब कर, लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद, bye bye, take care and see you soon.